Patna से रांची जाने में आपको पहले सात घंटे लगते थे, लेकिन अब जो है रेल मंत्रालय ने बड़ा फैसला लिया है। अब आप जो है वो सात घंटे की जगह अब चार घंटे में सफ़र कर सकते हैं, क्योंकि vande bharatexpress Patna से रांची की लिए शुरुआत होने जा रही है और ये शुरुआत 25 अप्रैल से इसकी शुरुआत होने जा रही है। इसकी तैयारी की जा रही है जगह-जगह, उसके लिए नई जो है ट्रेन की पटरियां बनाई जा रही है और जो पहले से पटरियां हैं उसे भी मजबूत किया जा रहा है, क्योंकि इसकी रफ्तार जो होती है वो काफ़ी तेज़ गति से होती है, जिसके वजह से उसे कोई दिक्कत ना हो उन vande bharatexpress train को। इसको लेकर तैयारी पूरी तरीके से की जा रही है। वहीं आपको बता दें कि जो समय आपकी बचत भी होगी, क्योंकि रांची पटना का सफ़र पहले सात घंटे लगते थे, लेकिन 25 अप्रैल के बाद अब आप चार घंटे में इस सफ़र कर सकते हैं vande bharat train से। यानी इसको लेकर जो रेल मंत्रालय ने बड़ा फैसला लिया है और जल्द ही इसकी शुरुआत होगी। खबर हम आपको विस्तार से बताते हैं। पटना से रांची का सफर अब चार घंटे में पूरा होगा, क्योंकि रेल मंत्रालय ने 25 अप्रैल से राजधानी पटना और रांची के बीच vande bharat train को पटरी पर दौड़ाने जा रहा है। वहीं रांची से पटना के बीच vandebharat चलाने की तैयारी को लेकर दक्षिण पूर्वी रेलवे के अधिकारी को तैयार रहने के लिए कहा गया है। इसके साथ ही vande bharat train चलाने के लिए लोको पायलट को और क्रू मेंबर को भी प्रशिक्षण भी दिया जा रहा है। इस दौरान इस ट्रेन को रांची से पटना के बीच नए रूट पर चलाए जाएंगे। वहीं ट्रेन रांची और टाटी सिलवे और बीआईटी मिश्रा और हजारीबाग होते हुए पटना जाएगी। वहीं vande bharat train सुबह साढ़े सात बजे से रांची से चलेगी, पटना जाएगी। वहीं vande bharat train सुबह साढ़े सात बजे चलेगी, लेकिन वहीं पटना से रांची के लिए साढ़े तीन बजे चलेगी और इसको लेकर रांची पहुंचेगी। और टाइमिंग को लेकर दक्षिण पूर्वी रेलवे के अधिकारी से लेकर रेल मंत्रालय ने जानकारी मांगी है और मंत्रालय के एक नए अधिकारी ने कहा कि रांची और पटना के बीच vandebharat चलाने पर लगभग सहमति बन गई है। वहीं रांची से पटना के बीच vande bharat train की सप्ताह में छह दिन चलाई जाएगी। इस ट्रेन को का मेंटेनेंस भी हटिया यार्ड में होगा और इस ट्रेन का प्राइमरी मेंटेनेंस रांची में होगा, वहीं सेकेंडरी में मेंटेनेंस पटना में होगा। और यह झारखंड को मिलने वाली पहले vande bharat train होगी जो दो राज्यों को जोड़ेगी। यानी कह सकते हैं कि ये ट्रेन चार घंटे में अब पटना से रांची का सफर लोग जो है वो तय कर सकते हैं और इसको मेंटेनेंस के लिए जो है एक दिन पूरे लगेंगे, क्योंकि सप्ताह में छः दिन ही चलेंगे और सात दिन के बजाय छः दिन ही चलेंगे और एक दिन पूरी तरीके से इसका मेंटेनेंस होगा। तो vande bharat train एक्सप्रेस के लिए जो इंतज़ार कर रहे थे यात्री, वो इंतज़ार अब खत्म हो गई और 25 अप्रैल से इसकी शुरुआत होगी और आधिकारिक तौर पर इसकी पुष्टि भी हो गई है। कैमरामैन रवि के साथ बने रहे the HD news के लिए और देखते रहें the HD.